हेलो, नमस्कार, फ़ूड गुरु मल्होत्रा डॉट कॉम में आपका स्वागत है। तो साथियों, फिर से आपके साथ है एक बार नेहा मल्होत्रा। तो आज हम देखते हैं आलू मटर की झटपट पाँच मिनट में बनने वाली कुकर में सब्ज़ी। मटर का सीज़न है ग्रीन पीस का तो चलिए हम इसकी देखते हैं अब सामग्री। ग्रीन चिली जिंजर गार्लिक की पेस्ट, धनिया जीरा पाउडर वन टीस्पून, हल्दी लाल रेड चिली पाउडर, बारीक कटा हुआ कांदा, चॉप्ड बारीक कोरिएंडर, बारीक कटे हुए एक टमाटर, रिफाइंड ऑयल आधी कटोरी, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा गरम मसाला, पाव किलो ग्रीन पीस और दो बड़े कटे हुए आलू। तो चलिए अब फटाफट हम बनाने की विधि शुरू करते हैं। आइए अब सबसे पहले हम हमारी गैस को ऑन कर लेते हैं इस तरह से। अब कुकर चढ़ाते हैं। जैसे हमारा कुकर गर्म हो गया, हम इसमें रिफाइंड ऑयल डाल देंगे इस तरह से। अब हम इसके अंदर हमारा बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। अब हम इसे पाँच मिनट तक अच्छी तरह ब्राउन होने तक भून लेंगे। देखिए हमारा प्याज कितना बढ़िया भून के एकदम लाल लाल ब्राउन हो गया और इसकी बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर गार्लिक जिंजर की जो ग्रीन चिली पेस्ट बनाई है वो डाल देंगे करीबन एक चम्मच भर के, एक से सवा चम्मच जितनी हमने डाल ली है। इसे हम थोड़ा सा चला लेंगे वापस इस तरह से। ये बहुत बढ़िया भून के हो रहा है। अब हम इसके अंदर हमारे यहाँ बारीक कटे हुए टमाटर, जो एक बड़ा टमाटर हमने काट के रखा था, उसे भी डाल देंगे और इसे हम इस तरह से चला लेंगे और करीबन पाँच मिनट तक इसे ढक के रख देंगे जब तक हमारे टमाटर एकदम सॉफ्ट और बढ़िया हो जाएँगे। इस तरह से इसे हम अब ढक कर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। देखते हैं, देखिए कितना बढ़िया हमारा यह मसाला तैयार हो गया है, एकदम फर्स्ट क्लास हो गया है। पूरी तरह भून के टमाटर और प्याज एक साथ हो गए हैं। अब हम इसके अंदर हमारे और मसाले हैं वो सब डाल देते हैं। देखिए नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए, कुछ इस तरह से एक टीस्पून जितना। ये गरम मसाला जो हमने बहुत थोड़ा सा लिया है फ्लेवर के लिए, ये डाल देंगे पूरा। ये वन टीस्पून धनिया जीरा पाउडर है जो सब फ्रेश फ्रेश बनाया हुआ है। ये हम हल्दी डालेंगे करीबन वन टीस्पून जितनी हल्दी डाल देंगे। ये रेड चिली पाउडर है, ये हम डाल देंगे, जैसा आपको तीखा ठीक लगे। हमने कुछ डेढ़ चम्मच के आसपास इसमें डाल दिए हैं।
इसके बाद हम थोड़ा सा धनिया इसमें स्प्रिंकल करेंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट और हम इसे ढक देंगे ताकि इसके मसाले इसके अंदर एकदम सेटल हो जाए। देखते हैं अब। वाह, देखिए कितना बढ़िया मसाला हमारा भून के तैयार हो गया है। प्याज, टमाटर और पेस्ट, जिंजर गार्लिक की सब कुछ डाल के मसाले। अब हमें क्या करना है, हमारा मसाला एकदम रेडी है। अब हमें इसके अंदर हमारे यह आलू डाल देने इस तरह से, कटे हुए आलू। यह करीबन दो आलू है, मीडियम टुकड़ों में कटे हुए, ये हम डाल देंगे। इसके बाद हम डाल देंगे यह हमारे मटर, जो पाव किलो के आसपास है, green peas, fresh green peas, यह डाल देंगे इसमें। इसे अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया हो गया ये, फटाफट बन गई सब्जी। ना हमने कुछ मिक्सर लगाया है, हमने ये फटाफट कट करके देखिए रेडी हो गई। अब हमें इसमें पानी डाल देना है अपने जैसे आपको ग्रेवी चाहिए। ये करीबन एक कप जितना पानी है यह मैं इसमें पूरा डाल रही हूँ। हमें थोड़ी सी ग्रेवी बनाएंगे इसकी। अब इसके बाद हमने क्या करना है, इसे इस तरह से ढक देना है और दो से तीन सीटियाँ लगा लेनी है। देखिए हमारी करीब करीब तीन से चार सीटियाँ हो गई हैं। अब हम हमारी गैस ऑफ कर देंगे और इसे पाँच मिनट तक नॉर्मल होने के लिए रख देंगे। देखते हैं अब हमारी सब्जी कहाँ तक हो गई है। हमारा कुकर की सीटी निकल गई है और बिल्कुल नॉर्मल हो गया है। अब हम इसे खोल के देखते हैं। वाह, देखिए कितनी बढ़िया हमारी सब्जी बनके तैयार हो गई है। देखिए अब ये सर्विंग के लिए रेडी हो गई है। चलिए अब हम इसे बाउल में सर्व करने के लिए निकालते हैं इस तरह से। देखिए कितना बढ़िया बन गई है इसकी ग्रेवी थिकनेस। इस तरह से हम इसे निकाल लेंगे। गर्मा गर्म आलू मटर की सब्जी। तो देखा आपने साथियों किस तरह से बढ़िया हमारी आलू मटर की सब्जी फटाफट बनके तैयार हो गई कुकर में। आप इसे घर पे जरूर बनाइए, ट्राई कीजिए और खाइए और मुझे बताइए आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए अगली रेसिपी के साथ फिर से आपको मिलती हूँ। नेहा मल्होत्रा, धन्यवाद।